C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय एक। Poornank. पृष्ठ चौबीस। एक दशमलव सात। Poornankon ke Bhag ke Gun. निम्नलिखित सारणी को देखिए और इसे पूरा कीजिए। कथन निष्कर्ष, कथन निष्कर्ष। माइनस आठ भाग माइनस चार बराबर दो, परिणाम एक Poornank है। माइनस चार भाग माइनस आठ बराबर माइनस चार बटे माइनस आठ, परिणाम एक Poornank नहीं है। माइनस आठ भाग तीन बराबर माइनस आठ बटा तीन डैश तीन भाग माइनस आठ बराबर तीन बटा माइनस आठ डैश। आप क्या देखते हैं? हम देखते हैं कि Poornank भाग के अंतर्गत संवृत नहीं है। अपनी ओर से पांच और उदाहरण लेते हुए इस कथन की सत्यता के लिए उचित कारण बताइए। हम जानते हैं कि पूर्ण संख्याओं के लिए भाग क्रम विनिमेय नहीं है। आइए पूर्णांकों के लिए भी इसकी जांच करें। आप सारणी से देख सकते हैं कि माइनस आठ भाग माइनस चार माइनस चार भाग माइनस आठ के बराबर नहीं है। पृष्ठ पच्चीस। क्या माइनस नौ भाग तीन और तीन भाग माइनस नौ एक समान हैं? क्या माइनस तीस भाग माइनस छः और माइनस छः भाग माइनस तीस एक समान हैं? क्या हम कह सकते हैं कि पूर्णांकों के लिए भाग क्रम विनिमेय है? नहीं। आप पांच और Poornank युग्म लेकर इसे सत्यापित कर सकते हैं। पूर्ण संख्याओं की तरह किसी भी Poornank को शून्य से भाग करना अर्थहीन है और शून्येतर Poornank से शून्य को भाग देने पर शून्य प्राप्त होता है, अर्थात किसी भी Poornank ए के लिए ए भाग शून्य परिभाषित नहीं है, परंतु शून्य भाग ए बराबर शून्य, जबकि ए शून्य के बराबर न हो के लिए है। जब हम किसी पूर्ण Sankhya को एक से भाग देते हैं तो हमें वही पूर्ण Sankhya प्राप्त होती है। आइए इसकी जांच करते हैं कि क्या यह ऋणात्मक पूर्णांकों के लिए भी सत्य है। निम्नलिखित को देखिए। माइनस आठ भाग एक बराबर माइनस आठ, माइनस ग्यारह भाग एक बराबर माइनस ग्यारह, माइनस तेरह भाग एक बराबर माइनस तेरह, माइनस पच्चीस भाग एक बराबर डैश, माइनस सैंतीस भाग एक बराबर डैश, माइनस अड़तालीस भाग एक बराबर डैश।
यह दर्शाता है कि ऋणात्मक Poornank को एक से भाग देने पर वही ऋणात्मक Poornank प्राप्त होता है। अतः किसी भी Poornank को एक से भाग देने पर वही Poornank प्राप्त होता है। व्यापक रूप में किसी भी Poornank a के लिए a भाग एक बराबर a। किसी Poornank को माइनस एक से भाग देने पर क्या होता है? निम्नलिखित सारणी को पूरा कीजिए। माइनस आठ भाग माइनस एक बराबर आठ, ग्यारह भाग माइनस एक बराबर माइनस ग्यारह, तेरह भाग माइनस एक बराबर डैश, माइनस पच्चीस भाग माइनस एक बराबर डैश, माइनस सैंतीस भाग माइनस एक बराबर डैश, माइनस अड़तालीस भाग माइनस एक बराबर डैश। आप क्या देखते हैं? हम कह सकते हैं कि किसी भी Poornank को माइनस एक से भाग देने पर वही Poornank प्राप्त नहीं होता है। क्या हम कह सकते हैं कि कोष्ठकों में माइनस सोलह भाग चार भाग माइनस दो एवं माइनस सोलह भाग कोष्ठकों में चार भाग माइनस दो समान हैं? हम जानते हैं कि कोष्ठकों में माइनस सोलह भाग चार भाग माइनस दो बराबर है माइनस चार भाग माइनस दो बराबर दो और माइनस सोलह भाग कोष्ठकों में चार भाग माइनस दो बराबर माइनस सोलह भाग माइनस दो बराबर आठ। अतः कोष्ठकों में माइनस सोलह भाग चार भाग माइनस दो माइनस सोलह भाग कोष्ठकों में चार भाग माइनस दो के बराबर नहीं है। क्या आप कह सकते हैं कि पूर्णांकों के लिए भाग साहचर्य है कि नहीं? अपनी ओर से पाँच अन्य उदाहरण लेकर इसे सत्यापित कीजिए। प्रयास कीजिए। क्या किसी भी Poornank a के लिए एक a भाग a बराबर एक है, दो a भाग माइनस ए बराबर माइनस ए है? A के विभिन्न मानों के लिए इनकी जाँच कीजिए। उदाहरण छह। किसी टेस्ट में प्रत्येक सही उत्तर के लिए प्लस पाँच अंक दिए जाते हैं और प्रत्येक गलत उत्तर के लिए माइनस दो अंक दिए जाते हैं। एक, राधिका ने सभी प्रश्नों के उत्तर दिए और तीस अंक प्राप्त किए, जबकि उसके दस उत्तर सही पाए गए। दो, जय ने भी सभी प्रश्नों के उत्तर दिए और उसने माइनस बारह अंक प्राप्त किए, जबकि उसके चार उत्तर सही पाए गए। उनमें से प्रत्येक ने कितने प्रश्नों के उत्तर गलत दिए?
पृष्ठ 26। हल। एक, एक सही उत्तर के लिए दिए गए अंक बराबर पाँच, अतः दस सही उत्तरों के लिए दिए गए अंक बराबर पाँच गुणा दस बराबर पचास। राधिका के द्वारा प्राप्त किए गए अंक बराबर तीस, गलत उत्तरों के लिए प्राप्तांक बराबर तीस घटा पचास बराबर माइनस बीस। एक गलत उत्तर के लिए दिए गए अंक बराबर माइनस दो, इसलिए गलत उत्तरों की संख्या बराबर माइनस बीस भाग माइनस दो बराबर दस। दो, चार सही उत्तरों के लिए दिए गए अंक बराबर पाँच गुणा चार बराबर बीस। जय द्वारा प्राप्त किए गए अंक बराबर माइनस बारह। गलत उत्तरों के लिए प्राप्तांक बराबर माइनस बारह माइनस बीस बराबर माइनस बत्तीस, इसलिए गलत उत्तरों की संख्या बराबर माइनस बत्तीस भाग माइनस दो बराबर सोलह है। उदाहरण सात, कोई दुकानदार एक पेन बेचने पर एक रुपये का लाभ अर्जित करती है और अपने पुराने स्टॉक की पेंसिलों को बेचते हुए चालीस पैसे प्रति पेंसिल की हानि उठाती है। एक, किसी विशिष्ट महीने में उसने पाँच रुपए की हानि उठाई। इस अवधि में उसने पैंतालीस पेन बेचे। बताइए इस अवधि में उसने कितनी पेंसिलें बेचीं? दो, अगले महीने में उसे न तो लाभ हुआ और न ही हानि हुई। यदि इस महीने में उसने सत्तर पेन बेचे तो उसने कितनी पेंसिलें बेचीं? हल। एक, एक पेन को बेचने पर अर्जित लाभ बराबर एक रुपया, पैंतालीस पेनों को बेचने पर अर्जित लाभ बराबर पैंतालीस रुपये, जिसे हम प्लस पैंतालीस रुपये से निर्दिष्ट करते हैं। दी हुई कुल हानि बराबर पाँच रुपये, जिसे माइनस पाँच रुपये से निर्दिष्ट करते हैं। अर्जित लाभ जमा उठाई गई हानि बराबर कुल हानि, इसलिए उठाई गई हानि बराबर कुल हानि घटा अर्जित लाभ बराबर रुपये कोष्ठकों में माइनस पाँच माइनस पैंतालीस बराबर माइनस पचास रुपये बराबर माइनस पाँच हजार पैसे। एक पेंसिल को बेचने से उठाई गई हानि बराबर चालीस पैसे, जिसे हम माइनस चालीस पैसे के रूप में लिखते हैं। इसलिए बेची गई पेंसिलों की संख्या बराबर माइनस पाँच हजार भाग माइनस चालीस बराबर एक सौ पच्चीस। दो, अगले महीने में न तो लाभ हुआ और न ही हानि हुई, इसलिए अर्जित लाभ जमा उठाई गई हानि बराबर शून्य, अर्थात अर्जित लाभ बराबर माइनस उठाई गई हानि। अब सत्तर पेनों को बेचने से अर्जित लाभ बराबर सत्तर रुपये, इसलिए पेंसिलों को बेचने से उठाई गई हानि बराबर सत्तर रुपये, जिसे हम माइनस सत्तर अर्थात माइनस सात हजार पैसे से दर्शाते हैं।
बेची गई पेंसिलों की कुल Sankhya बराबर माइनस सात हज़ार भाग माइनस चालीस बराबर एक सौ पिछहत्तर पेंसिलें। पृष्ठ सत्ताईस। प्रश्नावली एक दशमलव चार। एक, निम्नलिखित में से प्रत्येक का मान ज्ञात कीजिए। ए माइनस तीस भाग दस, बी पचास भाग माइनस पाँच, सी माइनस छत्तीस भाग माइनस नौ, डी माइनस उनचास भाग उनचास, ई तेरह भाग कोष्ठकों में माइनस दो जमा एक, एफ शून्य भाग माइनस बारह, जी माइनस इकतीस भाग कोष्ठकों में माइनस तीस जमा माइनस एक, एच कोष्ठकों में माइनस छत्तीस भाग बारह भाग तीन, आई कोष्ठकों में माइनस छः जमा पाँच भाग कोष्ठकों में माइनस दो जमा एक। दो, ए बी और सी के निम्नलिखित मानों में से प्रत्येक के लिए ए भाग कोष्ठकों में बी जमा सी कोष्ठकों में ए भाग बी जमा ए भाग सी के बराबर नहीं है को सत्यापित कीजिए। ए ए बराबर बारह, बी बराबर माइनस चार, सी बराबर दो, बी ए बराबर माइनस दस, बी बराबर एक, सी बराबर एक। तीन, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। ए तीन सौ उनहत्तर भाग डैश बराबर तीन सौ उनहत्तर, बी माइनस पिछहत्तर भाग डैश बराबर माइनस एक, सी माइनस दो सौ छः भाग डैश बराबर एक, डी माइनस सत्तासी भाग डैश बराबर सत्तासी, ई डैश भाग एक बराबर माइनस सत्तासी, एफ डैश भाग अड़तालीस बराबर माइनस एक, जी बीस भाग डैश बराबर माइनस दो, एच डैश भाग चार बराबर माइनस तीन। चार, पाँच ऐसे Poornank युग्म ए बी लिखिए ताकि ए भाग बी बराबर माइनस तीन हो। ऐसा एक युग्म छः माइनस दो है क्योंकि छः भाग माइनस दो बराबर माइनस तीन है। पाँच, दोपहर बारह बजे तापमान शून्य से दस डिग्री सेल्सियस ऊपर था। यदि यह आधी रात तक दो डिग्री सेल्सियस प्रति घंटे की दर से कम होता है तो किस समय तापमान शून्य से आठ डिग्री सेल्सियस नीचे होगा? आधी रात को तापमान क्या होगा? छह, एक कक्षा टेस्ट में प्रत्येक सही उत्तर के लिए प्लस तीन अंक दिए जाते हैं और प्रत्येक गलत उत्तर के लिए माइनस दो अंक दिए जाते हैं और किसी प्रश्न को हल करने का प्रयत्न नहीं करने पर कोई अंक नहीं दिया जाता है। एक, राधिका ने बीस अंक प्राप्त किए। यदि उसके बारह उत्तर सही पाए जाते हैं तो उसने कितने प्रश्नों का उत्तर गलत दिया है?
दो, मोहिनी टेस्ट में माइनस पाँच अंक प्राप्त करती है, जबकि उसके सात उत्तर सही पाए जाते हैं। उसने कितने प्रश्नों का उत्तर गलत दिया है? सात, एक उत्थापक किसी खान कूपक में छह मीटर प्रति मिनट की दर से नीचे जाता है। यदि नीचे जाना भूमि तल से 10 मीटर ऊपर से शुरू होता है तो माइनस तीन सौ पचास मीटर पहुँचने में कितना समय लगेगा? हमने क्या चर्चा की? एक, Poornank संख्याओं का एक विशाल संग्रह है जिसमें पूर्ण संख्याएँ और उनके ऋणात्मक सम्मिलित हैं। इनका परिचय Kaksha-7 में कराया गया था। दो, आपने पिछली कक्षा में पूर्णांकों को Sankhya रेखा पर निरूपित करने के बारे में एवं उनके योग और व्यवकलन के बारे में अध्ययन किया है। तीन, अब हमने योग एवं व्यवकलन द्वारा संतुष्ट होने वाले गुणों का अध्ययन किया है। ए, Poornank योग एवं व्यवकलन दोनों के लिए संवृत है, अर्थात ए जमा बी और ए घटा बी दोनों पुनः Poornank होते हैं, जहाँ ए और बी कोई भी Poornank हैं। पृष्ठ 28। बी, पूर्णांकों के लिए योग क्रम विनिमेय है, अर्थात सभी पूर्णांकों ए तथा बी के लिए ए जमा बी बराबर बी जमा ए। सी, पूर्णांकों के लिए योग साहचर्य है, अर्थात सभी पूर्णांकों ए, बी तथा सी के लिए ए जमा बी जमा सी बराबर ए जमा बी जमा सी होता है। डी, योग के अंतर्गत Poornank शून्य तत्समक है, अर्थात किसी भी Poornank ए के लिए ए जमा शून्य बराबर शून्य जमा ए बराबर ए होता है। चार, हमने यह भी अध्ययन किया है कि पूर्णांकों को कैसे गुणा किया जा सकता है और हमने पाया कि एक धनात्मक एवं एक ऋणात्मक Poornank का गुणनफल एक ऋणात्मक Poornank है, जबकि दो ऋणात्मक पूर्णांकों का गुणनफल एक धनात्मक Poornank है। उदाहरणतः माइनस दो गुणा सात बराबर माइनस चौदह और माइनस तीन गुणा माइनस आठ बराबर चौबीस है। पाँच, ऋणात्मक पूर्णांकों की संख्या सम होने पर उनका गुणनफल धनात्मक होता है, जबकि यह संख्या विषम होने पर उनका गुणनफल ऋणात्मक होता है। छह, Poornank गुणन के अंतर्गत कुछ गुणों को दर्शाते हैं। ए, गुणन के अंतर्गत Poornank संवृत होते हैं, अर्थात किन्हीं दो पूर्णांकों ए तथा बी के लिए ए गुणा बी एक Poornank होता है। बी, पूर्णांकों के लिए गुणन क्रम विनिमेय होता है, अर्थात किन्हीं दो पूर्णांकों ए तथा बी के लिए ए गुणा बी बराबर बी गुणा ए होता है। सी, गुणन के अंतर्गत Poornank ए तत्समक है, अर्थात किसी भी Poornank ए के लिए एक गुणा ए बराबर ए गुणा एक बराबर एक होता है।
डी, पूर्णांकों के लिए गुणन साहचर्य होता है, अर्थात किन्हीं तीन पूर्णांकों ए, बी तथा सी के लिए ए गुणा बी गुणा सी बराबर ए गुणा बी गुणा सी होता है। सात, योग एवं गुणन के अंतर्गत Poornank एक गुण को दर्शाते हैं जिसे वितरण गुण कहा जाता है, अर्थात किन्हीं तीन पूर्णांकों ए, बी तथा सी के लिए ए गुणा कोष्ठकों में बी जमा सी बराबर ए गुणा बी जमा ए गुणा सी होता है। आठ, योग एवं गुणन के अंतर्गत क्रम विनिमेयता, सहचारिता और वितरणता के गुण हमारे परिकलन को आसान बनाते हैं। नौ, हमने यह भी सीखा है कि पूर्णांकों को कैसे भाग दिया जाता है। हमने पाया कि ए, जब एक धनात्मक Poornank को एक ऋणात्मक Poornank से भाग दिया जाता है या जब एक ऋणात्मक Poornank को एक धनात्मक Poornank से भाग दिया जाता है तो प्राप्त भागफल एक ऋणात्मक होता है। बी, एक ऋणात्मक Poornank को दूसरे ऋणात्मक Poornank से भाग देने पर प्राप्त भागफल एक धनात्मक होता है। दस, किसी भी Poornank ए के लिए हम पाते हैं कि ए ए भाग शून्य परिभाषित नहीं है, बी, ए भाग एक बराबर ए है। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की Ganit की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर गौरव मारवा, तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक मयंक कुमार, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.